बलेवुड एक ट्रेस श्री देवी का दिल का दोरा पढ़ने से दुबाई में निदन हो गया 54 साल की अदाकारा अपने पती बोनी कपूर और छोटी बेटी खुशी के साथ रविवार को दुबाई में एक शादी में शरिक होने गई थी अचानक श्री देवी के निदन की खबर से बलेवुड जगत समेट उनके प्रशंसक स्थब्द है जानकारी के मताबिक श्री देवी के मुंबई स्थित घर पर नजदी की लोगों का पहुचना शुरू हो गया है जहां वे उनकी बड़ी बेटी जाहनवी कपूर को धांधस भंगदा रहे है बताया जा रहा है कि फिल्म धड़ग के शूटिंग शेड्यूल की वज़े से जाहनवी फैमिली के साथ दुबई नहीं जा सकी थी बीतर अविवार को ही बलेवुड एक ट्रेस श्री देवी छोटी वेटी खुशी और पत्ती बोनी कपूर के साथ मुंबई एरपोर्ट पर दीखी गई थी ट्विटर पर देने लगे श्रद्धानजली बलेवुड ने श्री देवी को श्रद्धानजली देने का सिलसिला भी शुरू कर दिया है एक्टर सिधार्त मलहोत्रा ने ट्वीट किया है श्री देवी मैम के निदन की खबर सुनकर हैरान और परिशान हूँ आप उस्तरोप है रिक्त स्थान सब पाचे एक्टरेस्प्री अंका चोपा ने ट्वीट किया है मेरे पास शब्द नहीं है श्री देवी को प्यार करने वाले हर शक्स के प्रती संभीदना एक काला दिन भगवान उनकी आत्मा शान्ती दे आप उस्तरोप है रिक्त स्थान सब पाचे क्रिकेटर मोहमद कैफि का ट्वीट है श्री देवी जी के निदन की खबर सुनकर चौक गया उनके परिवार और दोस्तों के प्रती संभीदना व्यक्त करता हूँ आप उस्तरोप है जूली से किया था डेब्यू 13 अगस्त 1963 को तमिलनाडू में जनमी श्री देवी ने 1975 में आई फिल्म जूली से डेब्यू किया था इसमें वे चाइल्ड आर्टिस्ट के और पर नज़र आई थी 1983 में आई फिल्म हिमत वाला ने उन्हें रातो रात स्टार बना दिया इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मूर कर नहीं देखा बता दें कि श्री देवी ने आखरी बार मॉम फिल्म में काम किया जो 7 जुलाई 2017 में हुई थी इसके पहले वे 2012 में आई फिल्म इंगलिश स्विंगलिश में नज़र आई थी श्री देवी ने फिल्म प्रोडियूसर बोनी कपूर से 1996 में शादी की थी दोनों की लव स्टोरी फिल्म में इंडिया 1987 की शूटिंग के धोरान से ही शुरू हुई थी श्री देवी ने अपने फिल्म इंडिस्ट्री के लोगों को चौंक आते हुए प्रोडियूसर बोनी कपूर के साथ शादी की थी श्री देवी ने सूलहवा सावन 1978 हिमतवाला 1983 मवाली 1983 तोफा 1984 नगीना 1986 घर संसार 1986 आखरी रास्ता 1986 कर्मा 1986 में इंडिया 1987 सहित कई फिल्मों में काम किया कर दो